आप सबका साथ उन्हें इस माइक तक आमंत्रित करें। एक बार सारे लोग थोड़ी सी तालियां गहरी करके अपने बीच में आवाज दें fahmi bareilvi साहब को।
कि शायर और कवि की सोच अलग होती है। आज के लोग, नौजवान साथी यहाँ बैठे हैं, वो कहीं ना कहीं हर किसी के जहन में एक महबूब होता है। सैनिक का महबूब कौन होता है, ये पैगाम उन सैनिकों, सैनिकों की तरफ से जो कल शहीद हुए हैं कि अहले दिल आओ, मोहब्बत के पुजारी आओ।
आहा, आओ, मोहब्बत के पुजारी आओ।
कि अहले दिल आओ, मोहब्बत के पुजारी आओ, प्यार की बात करो, प्यार का इजहार करो।
आहा,
कि अहले दिल आओ, मोहब्बत के पुजारी आओ, प्यार की बात करो, प्यार का इजहार करो। आर्जी हुस्न के जलवे तुम्हें धोखा देंगे, मेरा महबूब वतन है तुम इसे प्यार करो।
आहा, वाह वाह, तुम इसे प्यार करो।
मेरा महबूब वतन है तुम इसे प्यार करो।
वाह वाह,
मेरा महबूब वतन है तुम इसे प्यार करो।
वतन है तुम इसे प्यार करो।
और एक पैगाम मैं कुलपति महोदय की तरफ से युवाओं को देना चाह रहा हूं। तू मोहब्बत का समंदर है जिधर हो जाएगा।
तू मोहब्बत का समंदर है।
कि तू मोहब्बत का समंदर है जिधर हो जाएगा, नफरतों का ये ज्वाला बेअसर हो जाएगा।
आहा आहा, बेअसर हो जाएगा।
नफरतों का ये ज्वाला बेअसर हो जाएगा। और शहीदों को सलाम करते हुए कि हिंद की मिट्टी में शामिल है शहीदों का लहू, कि हिंद की मिट्टी में शामिल है शहीदों का लहू, जो भी इस मिट्टी को चूमेगा अमर हो जाएगा, जो भी इस मिट्टी को चूमेगा अमर हो जाएगा।
आहा, मिट्टी में शहीदों का लहू। आ, अमर हो
और ताजवर के सामने तू हाथ फैलाता है क्यों, कि ताजवर के सामने तू हाथ फैलाता है क्यों, माँ के तलवे चूम लेगा ताजवर हो जाएगा।
हाँ। आहा, वाह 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 वाह, चूम लेगा ताजवर हो जाए।
माँ के तलवे चूम लेगा ताजवर हो जाएगा। माँ के तलवे चूम लेगा ताजवर हो जाएगा। एक चार मिसरे और पेश कर रहा हूं।
स्वागत।
अपने युवा साथियों को मैं के नाम कर रहा हूँ ये चार मिसरे।
अच्छा।
एक उर्दू में एक लफ्ज़ आया है कहकशां। कहकशां तारों के झुंड को कहते हैं कि आसमानों पे उड़ो कहकशां तक पहुंचो, कि आसमानों पे उड़ो कहकशां तक पहुंचो, मंजिले इश्क जहां तक है वहां तक पहुंचो, कि मंजिले इश्क जहां तक है वहां तक पहुंचो।
हम्म। वहां तक पहुंचो, वाह वाह, जहां तक है वहां तक पहुंचो,
और सुस्त दरिया को यहां रोक दिया जाता है, कि सुस्त दरिया को यहां रोक दिया जाता है, तुमको बहना है तो खतरे के निशां तक आओ, तुमको बहना है तो खतरे के निशां तक आओ।
हम्म, रोक दिया जाता है, वाह वाह वाह।
एक छोटी सी नज्म पेश कर रहा हूं, इसका शीर्षक है गांव में मुशायरा।
हम्म।
ये एक बड़ी सच्ची घटना हुई थी और जिसका मैं खुद ही इसके, इसका मैं भोगी हूँ कि एक गांव में मुशायरा हुआ, उसमें कभी भी उस गांव में मुशायरा नहीं होता था। कव्वाली होती थी, स्वांग होता था, मंडली होती थी।
हम्म।
गाँवों में वालों में बड़ा उत्सुकता थी कि आज मुशायरा है, kavi sammelan है, ये सब चीज़ें हैं। तमाम आठ दस गाँवों की पब्लिक उस गांव में सुनने के लिए आई। जब आई तो संचालन महोदय हमारे रोहित अवस्थी जी जोर लगाते लगाते थक गए कि भाई दाद दो, वाह वाह करो, ताली बजाओ। गांव के लोग हिल के ना दे रहे थे। आखिर में मुखिया से कहा गया कि मुखिया जी लोगों से कहिए कि इतनी दूर से हिंदुस्तान के इतने इतने बड़े शायरों को बुलाया गया है, कुछ आप दाद दीजिए, इनको नवाजिए, इतनी बड़ी पब्लिक है यहाँ पर। तो मुखिया जी बोले भैया देखो ये गांव है, इनको हम ना समझा सकते हैं, ये तो कव्वाली के आदी हैं, इनके दिमाग में ये समझ में आया कि ये, ये जो शायरी शायर सुना रहे हैं ये इनके समझ में नहीं आ रहे हैं। तो उस मंज़र को जहन में रखते हुए वो मैं एक नज़्म पेश कर रहा हूँ। और वो गांव के लोग एक पैगाम दे रहे थे उन शायरों को, उन कवियों को कि शायरी करना है तो किस बात पे करो, कव-, कविता कहनी है तो किस चीज़ पे कहनी है। तो सबसे पहले ये भूमिका अपने जहन में रखते हुए इसका, इस नज़्म का शीर्षक है गांव में मुशायरा। बड़े इसके साथ बड़ी मेहनत से ये नज़्म मैंने कही है। एक गांव में थी अंजुमन आराई अदब की, जज्बात की रग रग में उमंगे थी गज़ब की, इस बज़्म की जीनत थे खुमार और कमर भी, थे जोश भी कैफी भी फिराक और जिगर भी, लेकिन न कोई सुरखरू होता नजर आया, जो दात का भूखा था वो रोता नजर आया, जो दात का भूखा था वो रोता नजर आया। बेकल ने भी कोयल की तरह कूक लगाई, कि बेकल ने भी कोयल की तरह कूक लगाई, इस शहर खामोशा से मगर दाद ना पाई। अनवर ने गजल छेड़ी तरन्नुम की लचक से, कुछ भी ना हुआ सागरो मीना की खनक से। साहिर ने भी जादू बरे अशार सुना है, सागर ने भी जज्बात के पैमाने चलाए, शहबाज ने दहका का तमस्खुर भी उड़ाया, देहात का माहौल मगर रास ना आया।
शायर तो ये कहते थे ये माहौल अजब है, खामोश है पब्लिक का हर एक फर्द गजब है। इस सिमत थी दहका में ये सरगोशियां जारी, कछु आओ समझ में जे मसारा न हमारी, कि कछु आओ समझ में जे मसारा न हमारी। सैरन के जे सैरन के ये ढोंगी हैं, ये सैरन के मदारी, इन सबको करो खेत की मेंढों से बिहारी, कि इन सबको करो खेत की मेंढों से बिहारी। ढोलक है ना तबला ना मजीरा ना सरंगी, कि ढोलक है ना ढोलक है ना तबला ना मजीरा ना सरंगी, इनसे तो कहीं अच्छे हो कब्बाली मजंगी। सर फुद्दा की मंडली ही बुला लेत जा मुखिया, कि सर फुद्दा की मंडली ही बुला लेत जा मुखिया। दो ही छोकरा तो बामा गजब का है नचैया, जो सायरन में का है इकल्ले ही पड़त है, कि जो सायरन में का है इकल्ले ही पड़त है, और उस पर यह तुर्रा है कि बेपर की गड़त है। अब शायर बेपर की क्या गढ़ता है? मजनू को जिक्र है कहीं फरहाद को किस्सा, कि मजनू को जिक्र है कहीं फरहाद को किस्सा, बुलबुल की कहानी कहीं सैयाद को किस्सा, और चीनी के पियालन में जो अंग्रेज पियत हैं, ताड़ी के वे कुल्लड़ हैं जिन्हें जाम कहत है, और ताड़ी के वे कुल्लड़ हैं जिन्हें जाम कहत हैं, और ठर्रा जो पिलावत है उसे कहत है साकी, मालम तो जे परत है कि जे सब है शराबी। कि ठर्रा जो पिलावत है उसे कहत है साकी, और मालम तो जे परत है कि जे सब है शराबी। अब पैगाम देता है वो गांव का शख्स, तूरान के किस्सा है तो मुल्तान की बातें, कि तूरान के किस्सा है तो मुल्तान की बातें, भारत के निवासी हैं और ईरान की बातें, भारत में पठे देत हैं जिस ओर नजरिया, फूलन से भरे भय हैं इलाका के इलाका, कश्मीर है भारत का जिसे स्वर्ग कहत है, और शायर हैं सभी जितने जन्नत पे मरत हैं, शायर हैं सभी जितने जन्नत पे मरत हैं। भारत में हिमाचल भी हिमालय भी खड़ो है, कि भारत में हिमाचल भी हिमालय भी खड़ो है, का दूसरे मुल्कन के पहाड़न में धरो है, का दूसरे मुल्कन के पहाड़न में धरो है। कि भारत में हिमाचल भी हिमालय भी खड़ो है, का दूसरे मुल्कन के पहाड़न में धरो है। और खेतन खेतन में बहे धानन की लचकती बई भाले, का स्वर्ग से कुछ कम है ये जन्नत की बहारें। बेजलते बहे दीप किसानन के घरन माँ, का सम्मा से कुछ कम है भला ज्योत किरण माँ, का सम्मा बेजलते बहे दीप किसानन के घरन माँ, का सम्मा से कुछ कम है भला जेत ज्योत किरण माँ। बेहीर बे रांझा बे महीबाल बे सोनी, का सीरियो फरहाद से कुछ कम है प्रेमी। बेहीर बे रांझा बे महीबाल बे सोनी, का सीरियो फरहाद से कुछ कम है प्रेमी।
बेहिंद के दो वीर महोबे के बसैया, बेहिंद के दो वीर महोबे के बसैया, का रुस्तमो सोराब से कुछ कम है लड़ैया, का रुस्तमो सोराब से कुछ कम है लड़ैया। जंगन में ग्वालन का गैयन को चरानो, और सूर्य महाराज का गंगा में अंधानो, जमुना की ढिंगे ताज पे बीबी का भी रोजा, धरती पे उतर आओ है या स्वर्ग का नक्शा। का शायरी इनमा से किसू बात पर ना होत, का शायरी इनमा से किसू बात पर ना होत। अब सायरन के ज्योत, अब सायरन के ज्योत अंधेरन में करें ज्योत, अब सायरन के दीप अंधेरन में करें ज्योत। बैलन के फसाना भी किसू शेर में आए, कि बैलन के फसाना भी किसू शेर में आए, खेतन के या खलियान के किस्सा भी सुनाए, ईरान के तूरान के गाते हैं तराने, हर शेर में है दूसरे मुल्कन के फसाने। जो सायरन की उल्टी लिखाई को कलम है, भारत के बसैयों का जे भारत पे जुल्म है, भारत के बसैयों का जे भारत पे जुल्म है। जे दूर की बातें हैं इन्हें दूर भगावो, भारत के निवासी हो तो भारत की सुनाबो, भारत के निवासी हो तो भारत की सुनाबो। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।